Exercise 3.3 का Question 5 का Part-3 है। क्या है हमारे पास? विदाउट एक्सपेंशन वेरीफाइड है। हम विदाउट एक्सपेंशन का क्या मतलब है? हम जो डिटर्मिनेंट से एक्सपेंड नहीं कर सकते, जो हमने डिटर्मिनेंट का फॉर्मूला पढ़ा है उससे एक्सपेंशन नहीं करना है, हमने क्या करना है, विदाउट एक्सपेंशन इसको शो करना है, यानी हम कुछ ऑपरेशंस करते हुए इसको शो करेंगे। तो आइए स्टार्ट करते हैं। अगर मैं देखूं यहाँ पे क्या लिखा हुआ है बी सी, अगर मैं बी सी को कट करना चाहूँ तो मैं क्या करती हूँ, ए बी सी से मल्टीप्लाई कर देती हूँ। इसी तरह यहाँ सी ए है तो मैं उसको कट करना चाहूँ तो यहाँ पे क्या आ जाएगा, ए बी सी से क्या करूँगी, मल्टीप्लाई। तो हम लिख लेते हैं मल्टीप्लाइंग कॉलम 3 बाय ए बी सी। तो हमारे पास क्या आ जाएगा, जब हम मल्टीप्लाई करें तो 1 ओवर ए बी सी जो है वो क्या आएगी, बाहर आएगी, ताकि हमारे पास जो है डिटर्मिनेंट चेंज ना हो। जब हम मल्टीप्लाई करते हैं तो डिवाइड भी करते हैं उसी क्वांटिटी को, तो हमने बी ए बी सी को बाहर लिख लिया। अब यहाँ पे हर क्वांटिटी को मैं किससे मल्टीप्लाई कर दूंगी, ए बी सी से। तो जब हम मल्टीप्लाई करेंगे तो हमारे पास क्या आ जाएगा, A B C multiply over A B C. इसी तरह सेकेंड एंट्री को हम लिख लेते हैं, वो क्या होगी, B over C A multiply A B C. इसी तरह थर्ड लिख लेते हैं, C over A B multiply by A B C. तो अगर मैं इसको लिख लूँ 1 ओवर ए बी सी, तो यहाँ क्या आ जाएगा मेरे पास, 1 1 1 A square B square C square, और यहाँ क्या आ जाएगा, बी सी कट जाएगा तो क्या आएगा, ए स्क्वायर बच जाएगा। इसी तरह यहाँ पे क्या है हमारे पास, सी ए कट रहा है तो बी स्क्वायर बन रहा है, और इसी तरह यहाँ पे ए बी कट रहा है तो सी स्क्वायर आ रहा है। तो ये हमने लिख लिया। जब हमने लिख लिया तो हमारे पास क्या आ जाएगा, अब आप देखें हमारे पास क्या है, कॉलम 1, कॉलम 2 और कॉलम 3 क्या है, आइडेंटिकल हैं। तो हमने डिटर्मिनेंट की एक प्रॉपर्टी पढ़ी थी कि अगर हमारे पास दो कॉलम या दो रोज बराबर हो जाएं तो हमारे पास डिटर्मिनेंट क्या आ जाता है, 0। तो बाय यूजिंग दिस प्रॉपर्टी हम लिख सकते हैं 1 ओवर ए बी सी, ये डिटर्मिनेंट क्या हो जाएगा, 0। तो हमारे पास क्या आ गया, which is equal to right side. तो हमने यही प्रूव करना था कि हमने क्या किया, विदाउट एक्सपेंशन हमने वेरीफाई कर दिया कि डिटर्मिनेंट जो है वो 0 के बराबर है। होप सो आपको ये क्वेश्चन समझ आया होगा। Thank you.